आज हम बनाएंगे एकदम कुरकुरे मसालेदार लच्छा पराठा लेयर वाला, और इसके मसाला जो है ना बहुत ही डिलीशियस और चटपटा है और बहुत ही कुरकुरे है आज का ये paratha. तो चले रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने डेढ़ कटोरी जितना आटा ले लिए हूँ, गेहूं का आटा है ये। अभी इसमें डेढ़ चम्मच जितना नमक और थोड़ा सा अजवाइन हाथ से क्रश करके दे देंगे, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा। और एक चम्मच भर के देसी घी दे देंगे। सबको अच्छे से एक मिनट मिक्स कर लेंगे। फिर थोड़ा थोड़ा पानी देके इसका एक स्मूथ सा फाइन डो बना लेंगे। एकदम स्मूथ सा नरम सॉफ्ट डो बनना चाहिए। इसको साइड में रख के अभी मसाला बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने डेढ़ चम्मच जितना बेसन थोड़ा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब ड्राई रोस्ट हो जाए तब इसको एक बॉल में निकाल लेंगे। अभी कुछ ड्राई मसाला भी दे देंगे। एक चम्मच भर के धनिया पाउडर, आधा चम्मच से कम जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ा सा हल्दी, एक चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक चम्मच आमचूर पाउडर, थोड़ा सा कस्तूरी मेथी और टेस्ट अकॉर्डिंग ब्लैक सॉल्ट दे देंगे। सबको अच्छे से मिला देंगे। हमारा मसाला रेडी हो गया है। अभी थोड़ा सा आटा लगा के एक लोई को बेल लेंगे, बड़ा साइज का बेलना है। अभी थोड़ा सा एक चम्मच जितना घी इसके ऊपर ब्रश कर लेंगे। अच्छे से ब्रश करना है घी को। अभी जो मसाला मैंने रेडी करके रखे थे वो मसाला इसके ऊपर धीरे धीरे देते जाएंगे, पूरा किनारा तक चारों ओर फैला देंगे अच्छे से। अभी धीरे धीरे एक साइड का किनारे को उठाते जाएंगे और ऐसे फोल्ड करते जाएंगे, ऐसे किनारे को उठाते जाएंगे और धीमे धीमे फोल्ड करते जाएंगे। तो इस तरह से पूरा रोटी को हम फोल्ड कर लिए हैं। अभी इसको थोड़ा खींच लेंगे और इस तरह से रोल करते जाएंगे। रोल करते करते लास्ट वाला जो चोटी है उसको नीचे अंदर में दबा के पैक कर लेंगे। इससे हमारा बहुत लेयर अच्छा बनेगा। तो इस तरह से हाथ से दबा के थोड़ा डस्टिंग कर लेंगे और बेलन के सहायता से अच्छे से इसको बेल लेंगे। बहुत धीमे धीमे बेलना पड़ेगा, नहीं तो इसका जो लेयर है वो चिपक जा सकता है। तो paratha में अच्छे से लेयर नहीं आएगा। इस तरह से धीमे धीमे बेलना है। तो दोस्तों थोड़ा मोटा करके बेलना है, ज़्यादा पतला नहीं बेलेंगे। एक paratha हमारा रेडी हो गया है। अभी इसको तवा पे दे देंगे। मीडियम फ्लेम में paratha को सेक लेंगे। तो पहले थोड़ा सा तेल भी दे देंगे। इससे क्या होगा, हमारा paratha जल्दी सेक भी जाएगा और थोड़ा फ्राई होके जो लेयर है वो शुरू से खोलने लगेगा। फिर से थोड़ा और तेल देके इसको मीडियम फ्लेम में क्रिस्पी करके फ्राई कर लेंगे। तो देखो अभी से कितना सुंदर हमारा लेयर बन रहा है। तो मेरा इस तरह से सारा paratha हो गया। कितना सुंदर लेयर वाला paratha हमारा रेडी हो गया है। तो दोस्तों कैसा लगा रेसिपी को ज़रूर बताना।